तो इस वीडियो में हम सीखेंगे जो छोटी मोटी चीज़ें हैं उसको आप कैसे ऑटोमेट कर सकते हो। तो सबसे पहली जो चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है अवॉइडिंग स्क्रीन लॉक्स। कई बार ऐसा होता है कि आप डेटा वगैरह अपलोड कर रहे होते हो किसी वेबसाइट पे और सडनली आपका जो है स्क्रीन लॉक हो जाता है और आपका लैपटॉप जो है हाइबरनेट में चला जाता है। तो उसको अवॉइड करने के लिए आप स्क्रीन लॉक प्रोग्राम चला सकते हो। तो उससे क्या है कि आपका जो स्क्रीन लॉक नहीं होगा। और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कोई भी जो गेम गेमिंग टाइप है छोटे मोटे उसको ऑटोमेशन की। सो फॉर एग्जांपल लेसे जो गेम है हिटिंग द डॉट, उसमें क्या होता है कि आपको स्क्रीन पे डॉट्स दिखाए जाते हैं और आपको उसको क्लिक करने होते हैं और हर क्लिक का, हर राइट क्लिक का आपको पॉइंट्स मिलते हैं। तो इस टाइप के जो गेम्स है उसको ऑटोमेट करने का सीखेंगे। और उसके बाद जो थर्ड है वो कोई भी रोबोटिक टास्क हो सकता है। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल जो लिया है यूट्यूब कमेंट्स को लाइक करने का लिया है, लेकिन ये कोई भी टास्क हो सकता है जो कि kind of very similar in nature है, ठीक है। लेकिन यूट्यूब ऑटोमेशन वगैरह जो है इससे रिलेटेड मैं आपको यही सलाह दूंगा कि ये लोग जो है ये चीज़ें आप अपने यूट्यूब चैनल्स वगैरह पे ट्राई मत करो और इसका मिसयूज़ मत करना, वरना आपका जो भी है चैनल वगैरह ब्लॉक होने के बहुत हाई चांसेस हैं। तो अब बात करते हैं हम लोग एनवायरनमेंट सेटअप करने की, क्योंकि ये जो सारा काम हम लोग करने वाले हैं पाइथन में, तो पाइथन एनवायरनमेंट सेटअप करना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें हमें तीन मॉड्यूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। जो सबसे पहला मॉड्यूल है वो है pyautogui, और उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी कीबोर्ड और टाइम की। अब इन तीनों को जो है टाइम जो मॉड्यूल है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड आता है, बाकी रिमेनिंग दो जो हैं pyautogui और कीबोर्ड, इनको आप जो है पिप इंस्टॉल यूज़ करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इंस्टॉल करने के जो इंस्ट्रक्शन है वो बहुत सिंपल है, आपको जस्ट पिप इंस्टॉल और जो भी मॉड्यूल इंस्टॉल करना चाहते हो वो लिखना है। तो इसके इस केस में मैंने कीबोर्ड इंस्टॉल किया है तो मैंने पिप इंस्टॉल कीबोर्ड लिखा है। उसके बाद मैंने pyautogui इंस्टॉल किया है तो मैंने लिखा है पिप इंस्टॉल pyautogui. अब ये सीक्वेंस मैटर नहीं करता, आप चाहो तो पहले pyautogui इंस्टॉल कर सकते हो और उसके बाद चाहो तो कीबोर्ड इंस्टॉल कर सकते हो। और जो टाइम वाला पैकेज है ये ऑटोमेटिकली जो पाइथन बेस पैकेज होता है उसके साथ में ही आता है, तो ये आपको अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। अब मूव ऑन करते हैं जो फर्स्ट प्रोग्राम है उसको। तो इसमें हम लोग जो pyautogui यूज़ कर रहे हैं उसका काम ये होता है कि जितने भी आप माउस क्लिक्स वगैरह करते हो या माउस की मूवमेंट करते हो या फिर कीबोर्ड पे कोई बटन वगैरह आपको दबाना है, तो वो सारे जो एक्शन है वो pyautogui की मदद से हम लोग करेंगे। अब जो है pyautogui से आप जितने भी कीबोर्ड के बटन्स है वो सब प्रेस कर सकते हो। तो अगर आप देखो तो स्क्रीन लॉक अवॉइड करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, या तो आपको कीबोर्ड पे कोई बटन दबाना पड़ता है या आपको फिर माउस वगैरह ही मूव करना पड़ता है, तो जिससे आपका जो स्क्रीन लॉक है वो अवॉइड हो जाता है। तो इस केस में हम इसको ऑटोमेट करने के लिए बहुत सिंपल, मैं सिर्फ वॉल्यूम अप या वॉल्यूम डाउन का बटन प्रेस करने वाला हूँ pyautogui से। तो सबसे पहला जो काम हमें करना है वो इंपोर्ट स्टेटमेंट लिखना है pyautogui का, और उसके बाद हम इंपोर्ट करेंगे टाइम। उसके बाद हम एक इनफाइनाइट लूप लगा देंगे। तो मैंने लिखा है वाइल ट्रू और उसके बाद जो है मैंने कुछ स्लीप टाइम डाला है। ये जो स्लीप टाइम है ये डिफरेंट होगा आपके केस में। जैसे आपका जो लैपटॉप है वो पंद्रह मिनट बाद जो है वो लॉक होता है, तो आपको कोशिश करना है कि जो स्लीप टाइम है वो आपका बारह से तेरह मिनट का हो। तो ये जो टाइम डॉट स्लीप फाइव मैंने दिया है ये पाँच सेकेंड है, तो आपको अगर दस मिनट का स्लीप चाहिए तो यहाँ पे आपको सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स लिखने होंगे। इसके बाद जो हम लोग कर रहे हैं वो कर रहे हैं pyautogui डॉट प्रेस और उसके बाद यहाँ पे जो कोट्स में दिया हुआ है वॉल्यूम अप, ठीक है। तो ये क्या करेगा, वॉल्यूम अप प्रेस करेगा और उसके बाद फिर से मैं वॉल्यूम डाउन प्रेस कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप सिर्फ वॉल्यूम अप प्रेस करते रहोगे तो अगर जैसे आपका लैपटॉप है जो ट्वेंटी वॉल्यूम पे सेट है तो धीरे धीरे वो हंड्रेड वॉल्यूम पे पहुँच जाएगा, ठीक है। तो अभी हम इसको एक्चुअली न्यूट्रल कर रहे हैं, हम एक बार वॉल्यूम अप करते हैं फिर वन वॉल्यूम डाउन भी कर देते हैं। अब जो ये है इसको एक बार चला के देख लेते हैं ये कैसे चलता है। तो ये जो प्रोग्राम मैंने पाईचार्म में लिखा है, आप किसी भी इसको कहीं भी लिख सकते हैं। अगर आपके पास एनाकोंडा है तो वहाँ पे भी आप रन कर सकते हैं। अब मैं इसको रन करने जा रहा हूँ। नाउ वी विल सी कि जो हर पाँच मिनट बाद जो वॉल्यूम अप और डाउन वाला है वो प्रेस होगा। I am sorry, शायद मैंने पाँच मिनट कह दिया, पाँच सेकंड बाद। ओके, सो आप देख सकते हैं ऑलरेडी वॉल्यूम अप डाउन वाला जो कोड है वो रन होना शुरू हो गया और हम देख सकते हैं स्क्रीन पे जो पॉपअप्स आ रहा है वॉल्यूम अप और डाउन का। तो अब इसको स्टॉप करने के लिए बहुत सिंपल है, आप जैसे यहाँ पे जो स्टॉप बटन है इसको प्रेस कर सकते हो और ये प्रोग्राम जो है स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो लेट्स से अगर आपको ये चार घंटे के लिए या पाँच घंटे के लिए चलाना है या लेट्स से आप रात भर इसको चला के छोड़ना चाहते हो तो आप वैसा कर सकते हो और जो आपका जो स्क्रीन है वो लॉक नहीं होगा। तो अगर आपकी डाउनलोडिंग अपलोडिंग कुछ भी चल रही है तो यू कैन बी श्योर कि वो जो है आपका डाउनलोडिंग अपलोडिंग आराम से चलता रहेगा। अब हम लोग बात करेंगे अपने दूसरे प्रोग्राम की जो कि है हिटिंग द डॉट। और ये जो गेम है आप गूगल कर सकते हो, जस्ट गूगल करके हिट द डॉट लिखो, जो पहला यूआरएल आएगा वो यही वाला यूआरएल आएगा। और इस गेम में होता क्या है कि आपको स्टार्ट पे क्लिक करना होता है, उसके बाद यहाँ पे जो है आपको ये हाईलाइटेड डॉट दिखाए जाते हैं, फिर आप उस पर क्लिक करोगे और जितने भी राइट क्लिक होंगे उसके लिए आपको वन पॉइंट मिलेगा और अगर कोई रॉन्ग क्लिक है तो उसके लिए माइनस हो जाएगा एक पॉइंट, ठीक है। तो आप देख सकते हो गेम बहुत ईजी है, जो भी ये वाला एरिया है बेसिकली मुझे वहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक जो है वो सिर्फ इससे मैचिंग वाले पैटर्न पे ही करना है। तो लॉजिक जो है वो बहुत सिंपल है, आप समझ गए होंगे कि आपको पहले ये वाला एरिया आइडेंटिफाई करना है, फिर आपको माउस कर्सर वहाँ पे मूव करना है और फिर आपको क्लिक करना है। तो जैसा कि हमने अभी तक देखा कि जो क्लिकिंग द डॉट वाला गेम है उसमें हमें तीन चीज़ें अचीव करनी है। पहला कि जो जो भी हाईलाइटेड एरिया है वो हमें उसकी पोजीशन पता होनी चाहिए, फिर हम माउस कर्सर जो है उस पोजीशन पर लेकर जाते हैं और उसके बाद हम वहाँ पे लेफ्ट क्लिक करते हैं। तो इन तीनों एक्शंस को करने के लिए जो पाई ऑटो गुई के कोड्स हैं वो कुछ इस तरह हैं। आपको जो है कोई भी इमेज कंपेयर करने के लिए कि वो स्क्रीन पे वो इमेज अवेलेबल है कि नहीं, उसके लिए आपको लिखना होता है pyautogui dot locate center on screen.
और आपको जो जो भी इमेज आप सर्च करना चाहते हो वो इमेज देनी होगी। उसके बाद जो है अगर आपको माउस की मूवमेंट करनी है तो उसके लिए होता है pyautogui dot move to, और यहाँ पे आप बताओगे कौन से एक्स और वाई लोकेशन पे आप अपना कर्सर मूव करना चाहते हो। तो जो एक्स और वाई लोकेशन है वो बेसिकली रिलेटिव टू जो आपके स्क्रीन पोजीशन होती है वो होती है। जो आपका स्क्रीन होता है शुरू वो ज़ीरो ज़ीरो पोजीशन से स्टार्ट होता है, तो जो एक्स है वो टुवर्ड्स राइट की तरफ मूव करता है। तो अगर मैं एक्स हंड्रेड बोलूँ तो मे बी आपका जो है it will be somewhere around here, और उसके बाद अगर मैं वाई टू हंड्रेड बोलूँ तो ये नीचे की तरफ आएगा and it will be somewhere around here. तो अगर मैं लेट्स से pyautogui डॉट मूव में हंड्रेड कॉमा टू हंड्रेड लिख देता हूँ तो जो मेरा है mouse pointer it will be somewhere around here, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड एक्शन है हमारा वो है पाई ऑटोगुई डॉट क्लिक करने का। तो जो भी हमारा उसके बाद जो भी हमें पोजीशन मिलती है वंस हमारा माउस कर्सर वहाँ पे सेट हो गया उसके बाद हम लोग क्लिक प्रेस करेंगे। अब जो इसका कोड है वो बहुत ही सिंपल है, अगर आप देखोगे तो सिर्फ दो तीन लाइन का कोड है यहाँ पे। ये सारे जो तीनों लाइब्रेरी है वो हमने इंपोर्ट कर लिया यहाँ पे, pyautogui, keyboard and time. और ये जो टाइम डॉट स्लीप थ्री है ये इसलिए डाला गया है क्योंकि ये तीन चार सेकंड में आपको उस वेबसाइट पे जाके वो लिंक बेसिकली ओपन करके आपको गेम स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद ये प्रोग्राम जो है ये पैटर्न मैच करना शुरू कर देगा। अब इस प्रोग्राम में आप देखोगे तो वाइल लूप हमने चला रखी है और जो वाइल लूप है वो तब तक चलती रहेगी जब तक आप कीबोर्ड पे क्यू बटन प्रेस नहीं करते हो, ठीक है। तो ये इनफाइनाइट लूप चलाने के लिए जिस केस में अंटिल आप अंटिल अनलेस आप कोई बटन प्रेस नहीं करते हो उस केस में आपको जो सिंटेक्स होता है वो लिखना होता है कीबोर्ड। ये कीबोर्ड ये वाला जो मॉड्यूल है हमने वो वाला मॉड्यूल यूज़ किया और उसके अंदर जो है मेथड होता है इज़ प्रेस्ड, और इस प्रेस में आपको बताना होता है कौन सा क्यू जो है की प्रेस आप चेक करना चाहते हो। तो इसमें हम देख रहे हैं कि अनटिल अनलेस क्यू प्रेस नहीं करता है कोई तो ये प्रोग्राम चलता रहे। तो यहाँ पे आप देखोगे इस लाइन में जो लाइन नंबर नाइन है यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि जो लोकेशन है वो जो जो भी इमेज को मैच करे और जो इमेज की लोकेशन है वो लोकेशन इस वेरिएबल में चली जाएगी और उसके बाद जो वो लोकेशन है वहाँ पे हम अपना माउस कर्सर मूव कर देंगे pyautogui dot move to function use करके। और उसके बाद एक बार हमारा माउस कर्सर उस पोजीशन पे चला जाएगा तो हम pyautogui dot click use करके लेफ्ट क्लिक दबा देंगे। तो आओ इसको एक बार चला के देखते हैं। अब इसको चलाने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो हमने हमें इसकी इमेज लेनी पड़ेगी, ये वाला जो एरिया है, तो ये जो हाईलाइटेड एरिया है मैं इसकी इमेज लेके सेव करने लगा हूँ इसको डॉट पी एन जी के नाम से। और कोशिश करिए आप एग्जैक्टली वही एरिया ले जो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो इस केस में मैं सिर्फ यही वाला पार्ट मैंने सेलेक्ट किया है और इसको मैं सेव करने लगा हूँ डॉट डॉट पी एन जी नाम से।
ठीक है तो ये फ़ाइल सेव हो गई है और जो भी आपकी लोकेशन है जहाँ पे आपने इस फाइल को सेव किया है, आप वो कंप्लीट लोकेशन का पाथ यहाँ पे दे। और अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हो और अगर स्लैशेज़ हैं आपके जो भी पाथ में तो आपको डबल स्लैशेज़ यूज़ करने पड़ेंगे। सिंगल स्लैश जो है अगर आप यूज़ करोगे तो आपका प्रोग्राम प्रॉपरली नहीं चलेगा। ठीक है तो यहाँ पे जो है मेरा मैंने डॉक्यूमेंट्स के अंदर dot dot P N G file रखी हुई है तो ये प्रोग्राम जो है अब चलना चाहिए। ठीक है तो इसको चला के देखते हैं और मैं एक बार जस्ट यहाँ फिर से ओके तो यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं तो ये वाला जो है ये ओपन रहेगा। अब इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग। स्टार्ट के लिए आपको बस राइट क्लिक करना है और जो भी आपका प्रोग्राम है उसको सेलेक्ट कीजिए। अब ये चलना शुरू होगा। इससे पहले हमें यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो अब प्रोग्राम शुरू हो गया और ये जो क्लिकिंग्स हो रही हैं ये ऑटो क्लिक्स हो रहे हैं। ठीक है तो मतलब इस कहने का मतलब ये कि जो हमारा प्रोग्राम है ये प्रॉपरली चल रहा है और ये थर्टी सेकेंड्स की गेम है। थर्टी सेकेंड में ये प्रोग्राम देखता है कि आपने कितने क्लिक्स किए। तो आप देख सकते हो मैनुअली ये चीज़ अचीव करना बड़ा मुश्किल है, इतने फास्ट क्लिक्स करने और ये प्रोग्राम की मदद से आप बहुत ही तेज़ी से क्लिक्स वगैरह कर पा रहे हो। और इनफैक्ट ये जो प्रोग्राम है इसको और फास्ट किया जा सकता है। मैं आपको बताता हूँ कैसे आप इसको और फास्ट कर सकते हैं। उस तो आप देख सकते हैं हमने जो हमारा स्कोर है वो हमने 60 स्कोर अचीव किया और अगर मैं माउस कर्सर को इधर उधर कर रहा हूँ तो ये बार बार कर्सर जो है मेरा उस पॉइंट पे जा रहा है क्योंकि जो हमारा प्रोग्राम है वो अभी एग्जिट नहीं हुआ है। प्रोग्राम से आपको एग्जिट करने के लिए कीबोर्ड पे क्यू प्रेस करना पड़ेगा और जब आप वो करेंगे तो आपका प्रोग्राम जो है स्टॉप हो जाएगा। अब अब आप देख सकते हैं प्रोग्राम जो है स्टॉप हो गया क्योंकि मैंने कीबोर्ड से क्यू प्रेस किया। ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रोसेस फिनिश का मैसेज भी आ गया है और ये प्रोग्राम कंप्लीट हो गया और हमें हमें जो स्कोर है, जो भी हमारा स्कोर चाहिए था वो मिल गया है। और इसको प्रोग्राम को और फास्ट किया जा सकता है तो उसके लिए जो मेथड है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। तो अगर मैं इस प्रोग्राम पे फिर से आऊँ तो यहाँ पे आप देखोगे जो हम कर रहे हैं लोकेट सेंटर ऑन स्क्रीन। तो क्या हो रहा है, ये जो इमेज है जो डॉट डॉट पी है इसको पूरी स्क्रीन में ढूँढने की कोशिश कर रहा है। तो अगर आप कोई किसी भी चीज़ को पूरी स्क्रीन में ढूंढोगे या किसी को पर्टिकुलर एरिया में ढूंढोगे तो वो बहुत फास्ट होगा। अगर मैं पूरी स्क्रीन में ढूँढने बैठूँगा तो बहुत ज़्यादा स्लो रहेगा। तो इस गेम में रादर देन पूरे एरिया में ढूँढने की बजाय मैं क्या कर सकता था कि मैं जो ये वाला आप देख सकते हो गेम में ये जितने भी डॉट्स हैं वो इसी पर्टिकुलर एरिया के बीच में आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोई डॉट यहाँ पे या कोई और लोकेशन पे आएगा। तो जो मेरे को सर्च करनी चाहिए थी वो सिर्फ इसी एरिया के विद इन करना चाहिए था। ठीक है, तो इसका जो एग्जाम्पल है कि आप कैसे किसी पर्टिकुलर एरिया के अंदर ही सर्च कर सकते हो, उसका उसके लिए हम लोग मूव करेंगे अपने तीसरे ऑटोमेशन प्रोग्राम पे। तो ये जो थर्ड ऑटोमेशन प्रोग्राम है उसको स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ समझ लेते हैं। यहाँ पे जो भी आपकी स्क्रीन की पोजीशन है, जो x is equal to zero और y is equal to zero होगा तो आपका जो माउस कर्सर है वो यहाँ पे बिल्कुल कॉर्नर पे होगा, स्क्रीन के टॉप लेफ्ट में।
ठीक है। उसके बाद अगर लेट्स से आप x इक्वल टू कुछ वैल्यू देते हो, लेट्स से हंड्रेड और y इक्वल टू टू हंड्रेड देते हो, तो आपकी जो वैल्यू है वो समवेयर अराउंड यहाँ आ जाएगी, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन जो भी आप वैल्यू x या y में देते हो। उसके बाद जो है हाइट और विथ होता है। हाइट और विथ को आप जो है x और y कोऑर्डिनेट से कंफ्यूज बिल्कुल मत करना। जो विथ है वो बेसिकली आप बताते हो कि विथ कितना है, ठीक है, और जो x कोऑर्डिनेट है वो that is a separate thing, वो आप बताते हो कि आपकी पोजीशन जो है ये वाला जो ज़ीरो ज़ीरो वाला कोऑर्डिनेट है उससे कितना दूर होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को एक्चुअली हम यूज़ करने वाले हैं इस प्रोग्राम में, जिसमें हम लोग जो भी यूट्यूब कमेंट्स हैं उसको लाइक करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रोग्राम है वो ऑलमोस्ट सेम है। तो हम इसमें भी जो हमारा काम क्या है, सबसे पहले हम लोग हमें जो लाइक बटन होता है वहाँ वो वाले एरिया पे जाना है, उसकी पोजीशन हमें पता होनी चाहिए, फिर हमें अपना माउस कर्सर वहाँ पे लेकर जाना है, फिर उसके बाद हमें बेसिकली लेफ्ट क्लिक करना है और माउस से क्लिक करना है, तो जो कि लाइक बटन है वो क्लिक हो जाएगा। और उसके बाद जो है हमें नेक्स्ट जो कमेंट्स है उस पर मूव ऑन करना है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें स्क्रॉल डाउन करना होता है, राइट, क्योंकि जैसे जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हो वैसे वैसे आपको नए कमेंट्स दिखना शुरू हो जाते हैं। तो अगेन इन सब चीज़ों को करने के लिए पहले तीन स्टेप्स तो हमने ऑलरेडी देख लिए। जो चौथा स्टेप है, अगर आपको स्क्रॉल डाउन या स्क्रॉल अप करना है तो उसके लिए आप pyautogui dot scroll use करते हो। और अगर आप इसके अंदर अगर कोई पॉजिटिव नंबर दोगे यानी ज़ीरो से बड़ा नंबर दोगे तो आपका जो स्क्रॉल अप होगा। अगर आप इसको यहाँ पे नेगेटिव नंबर दोगे तो ये स्क्रॉल डाउन होगा, ठीक है। ये बहुत सिंपल चीज़ है। अब जो प्रोग्राम है यहाँ पे आप देख सकते हो, प्रोग्राम जो है it is very similar to what we had previously, ठीक है। तो इस केस में हमने क्या किया है, तीनों मॉड्यूल की हमें ज़रूरत है तो हमने ले लिया। उसके बाद जो टाइम डॉट स्लीप है वो थ्री सेकेंड का डाला हुआ है, और उसके बाद keyboard is press Q is equal to false डाला हुआ है। और जो नेक्स्ट जो है उसमें हम जो लाइक डॉट पी एन जी ढूंढ रहे हैं सिर्फ इसी एरिया में, ठीक है। तो इस बार आप देखोगे मैंने यहाँ पे एक और पैरामीटर डाला हुआ है which is telling us region. तो हमें पता है कि अगर हम यूट्यूब पे जाए तो जो कमेंट सेक्शन होता है वो एक पर्टिकुलर सेक्शन में यानी इस इसके आसपास वाले या इससे बिलो वाले एरिया में ही आता है। तो अगर मैं सिर्फ इस एरिया में सर्च करूं और उसके बाद मैं हर कमेंट को लाइक करके अगर स्क्रॉल डाउन करता जाऊं तो मेरा जो आ, मकसद है वो पूरा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे जो कोड है वो काफ़ी सिमिलर है। बेसिकली हम जो लाइक वाला आइडेंटिफाई कर रहे हैं उसके बाद नीचे मूव कर रहे हैं अपने कर्सर को और एक एक करके जो हर लाइक्स जो है उसको हम क्लिक करते जा रहे हैं। तो आओ यूट्यूब पे एक बार चलते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि जो इंटरफेस है वो कैसा होता है। तो यहाँ पे मैं बस यूट्यूब खोल के कोई भी रैंडम वीडियो सेलेक्ट करने वाला हूँ। आई थिंक वीडियो भी इनफैक्ट मैं पॉज कर दूंगा, ठीक है। मैं ये सिर्फ सॉन्ग उठा रहा हूँ, इसको मैं पॉज कर देता हूँ बिकॉज आई डोंट वांट कि हम लोग कुछ प्ले करें किसी और का वीडियो और कुछ कॉपीराइट वगैरह का इशू हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो भी हमारे कमेंट्स आते हैं वो इसी एरिया में होते हैं, ठीक है। तो हम जो सर्च कर रहे हैं वो विद इन इसी एरिया कर रहे हैं, हम कुछ ज़्यादा लेफ्ट राइट सर्च नहीं कर रहे हैं। और उसके बाद जो है मैंने ये लाइक डॉट पी एन जी है, इसका स्क्रीनशॉट ऑलरेडी ले लिया है। तो आप अगर कोई भी स्निपिंग टूल यूज़ कर रहे हो तो आप इसको यूज़ करके आपको सिर्फ ये जो लाइक वाला एरिया है इसी को, इसी की इमेज लेनी है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ इतना इमेज उठाया है, ठीक है। आप कोशिश कीजिए आप सिर्फ ये वाले एरिया की ही इमेज लो, कोई भी जो इसके अलावा कोई भी एरिया है उसकी इमेज मत लो, ठीक है। जितना आप एक्यूरेट इसकी इमेज लोगे उतना ही आपका एक्यूरेट प्रोग्राम चलेगा। तो मैंने ये ले लिया, इसको मैं सेव कर देता हूँ लाइक डॉट पी एन जी नाम से, जो ये ऑलरेडी सेव था बट एनीवेज ये ओवरराइट कर लेता हूँ मैं आपको दिखाने के लिए, ठीक है। तो ये सेव हो चुका है। अब यहाँ पे क्या होगा, अब इसको मैं लाइक करता जाऊँगा, ठीक है। ऐसे मैनुअली भी क्या हम करते हैं, हम इसको लाइक करते हैं, फिर हम स्क्रॉल डाउन करते हैं, फिर नेक्स्ट कमेंट को लाइक करते हैं, समथिंग सिमिलर, राइट। तो अब इसको हम लोग देखते हैं कि इस प्रोग्राम की मदद से कैसे अचीव कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रोग्राम जो है वो बहुत ही सिमिलर है जो कि हमारा पिछला प्रोग्राम था उससे। अब इसको चला के देखते हैं। आई थिंक मैंने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया इस प्रोग्राम को। Let's see how it works. अब मैं इसको चला रहा हूँ और जो है मैंने अपना कर्सर फर्स्ट टाइम यहाँ कहीं भी आसपास आप छोड़ सकते हो। अब देख रहे हो आप जो है, अभी आप देख रहे हो जो लाइक की तरफ ये जा रहा है लेकिन उस पर क्लिक नहीं कर रहा है, क्योंकि आई थिंक मैंने अपने कोड में अभी लाइक्स को कमेंट करके रखा हुआ था सिर्फ आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो pyautogui डॉट क्लिक वाला है ये मैंने कमेंट किया हुआ था, इसलिए जो हमारा प्रोग्राम था वो नेक्स्ट पे मूव कर रहा था लेकिन क्लिक नहीं कर रहा था। इसको मैं चलाना नहीं चाहता हूँ विद क्लिक के साथ, क्योंकि जो मेरा यूट्यूब है आई डोंट वांट कि उस पर कुछ कॉपीराइट वगैरह का इशू आए या कोई भी जो है स्पैम डिटेक्शन एक्टिविटी वगैरह हो, ठीक है। तो ये सिर्फ आपको एजुकेशन पर्पज़ के लिए ये वाला प्रोग्राम बताया कि हाँ, अगर कोई ऐसी एक्टिविटी हो जिसको आप सिर्फ चेक करना चाहते हो या आप अपनी वेबसाइट पे करना चाहते हो, यूट्यूब वगैरह पे नहीं करना चाहते हो, तो वो सब चीज़ें आप जो है इस प्रोग्राम की मदद से अचीव कर सकते हो। और इसी के साथ बहुत से ऐसे जो हैं ये, ये वाला पाई ऑटो को यूज़ करके बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप ऑटोमेट कर सकते हो। आप पूरे का पूरा जो सॉफ्टवेयर है, रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर बना सकते हो। तो उस केस में जितने भी आप क्लिक्स करोगे इधर उधर वो सारे रिकॉर्ड करता रहेगा एक फाइल में, और फिर उसके बाद आप चाहो तो उसको ऑटो प्ले कर सकते हो। तो आपने देखा होगा इस टाइप के सॉफ्टवेयर बहुत से मार्केट में अवेलेबल भी है। तो ये सब जो है ये कोडिंग करना बहुत ईजी चीज़ है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर कोई भी क्वेश्चन वगैरह हो तो आप I T panther dot com website पे जाके या तो वहाँ पे आप इस वाले यू आर एल पे जाके कमेंट में लिख सकते हो, या फिर आप जो यूट्यूब चैनल है यहीं पे आप कमेंट में लिख सकते हो। तो कोई भी अगर आपको इशू आ रहा है, आपका कोड नहीं चल रहा है, या आपको कोई डिफरेंट यूज़ केस है जो आप ऑटोमेट करना चाहते हो, उसके बाद में अगर कोई भी बात करनी है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। Thank you so much for watching.